अध्याय छे, धन को आँखों से नहीं देखा जा सकता, और्डियो बुक बाय मिलियनेयर माइंड्स, 1974 में मैंने अपने पहली निवेश के रूप में, वाइकिकी की सीमा पर एक छोटा सा मकान खरीदा, जिसमें दो बेडरूम और एक बात्रूम थे, इस सुन्दर मकान की कीमत 56,000 डॉलर थी, यह किराय पर उठानी के लिए आदर्श था, और मैं जानता था कि यह जल्दी ही किराय पर उठ जाएगा, मैं बहुत रुमान्चित होकर अपने अमीर डैडी के ऑफिस में गया, ताकि उन्हें इस सौदे के बारे में बता सकूँ, उन्होंने दस्तावेजों पर सेरसेरी निघा डाली, और एक मिनट से भी कम समय में नजर उपर उठा कर पूछा, तुम्हें हर महीने कितना नुकसान हो रहा है, मैंने जवाब दिया, लगबख सौड डॉलर प्रती महा, अमीर डैडी बोले, मूर्खो जैसी बाते मत करो, मैंने अभी आकडों को ठीक से नहीं देखा है, परन्तु इन दस्तावेजों के सरसरी तौर पर, देखने भर से ही मैं बता सकता हूँ, कि तुम्हें इससे ज़्यादा नुकसान होगा, तुम जान बुचकर ऐसा निविश क्यों कर रहे हो, जिसमें तुम्हें नुकसान हो, यह मकान सुन्दर दिख रहा था, और मैंने सोचा कि सौदा बढ़ियां है, थोड़ा सा पेंट हो जाए, तो यह मकान बिल्कुल नया दिखने लगेगा, मैंने कहा, यह तो नुकसान उठाने के लिए, कोई तर्क संक्रण कारण नहीं है, अमीर डैडी ने व्यंग से कहा, मेरे रियल स्टेट एजेंट ने कहा था, कि मैं हर महीने होने वाले, नुकसान की चिंता ना करूँ, वै कह रहा था, कि कुछ ही सालों में, इस मकान की कीमत दुगनी हो जाएगी, यही नहीं, सरकार इस पर होने वाले नुकसान के लिए, टैक्स में भी छूट की देगी, इसके इलावा, यह इतना अच्छा सौदा था, कि मैं डर रहा था, कि अगर मैं इसे नहीं खरीदूँगा, तो कोई और खरीद लेगा, यह सुनकर, अमीर डैडी ने उठकर, पने ओफिस का दरवाजा बंद कर लिया, मैं समझ गया, कि अब मुझे वह फटकार पड़ेगी, परन्तु मैं यह भी जानता था, कि मुझे कोई महत्पूर सबक सिखाया जाएगा, मैं पहले भी इस तरह के, सिक्षन सूत्रों से गुजड़ चुका था, अमीर डैडी ने दुबारा पूछा, तो तुमें हर महीने कितने का नकुसान हो रहा है, मैंने सहमते हुए जवाब दिया, लगभग सौ डॉलर प्रती महा, अमीर डैडी ने दस्तावेजो को देखते हुए, अपना सेर हिलाया, सबक अब शुरू होने वाला था, उस तिन मैंने धन और निवेश के बारे में इतना कुछ सिखा, जो मैंने अपने जिन्दगी में पहले 27 सालों में नहीं सिखा था, अमीर डैडी खुश थे कि मैंने साहस करके रियल स्टेट में निवेश किया था, परन्तु मैंने कुछ गंभीर कलतियां कर दी थी, जो मुझे वित्या रूप से तभा कर सकती थी, बैरहाल मैंने उस चुरुवाती निवेश से जो सबक सीखे, उन्होंने आगे चलकर मुझे करूणों कमा कर दिये, पैसे को दिमाग से देखा जाता है, अमीर डैडी ने कहा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी आँखे क्या देखती है, रियल स्टेट की जायदाद आँखों से दिखती है, किसी कंपनी का शेयर हो, तो तुमें कितने समय तब इसे और और खुद को अच्छे हाल में रख पाओगे, और आखिर तुमने यह कैसे सोच लिया, कि धन का नुकसान उठाना एक अच्छा सौदा है, इससे मैं सच्मुच चिंता में पढ़ गया हूँ, मेरी हवा निकल चुकी थी, और मैं किसी आते हुए बस यह बोल पाया, यह सौदा बहुत अच्छा दिख रहा था, अमेरी डैडी मुस्कुराए, खड़े हुए, और मुझसे हाथ मिलाते हुए बोले, मैं खुश हूँ कि तुमने कोई कदम तो उठाया, ज़्यादा तर लोग सोचते हैं, तो बहुत हैं, परन्तु कड़ते कुछ नहीं हैं, जब कुछ कड़ते हैं, तब उसमें गलतियां होती हैं, और गलतियों से ही सबसे ज़्यादा सीखते हैं, यह है बात हमेशा याद रखना, असली महत्तु की चीजें क्लासरूम में नहीं सीखी जा सकती, यह सबक काम करके ही सीखे जाते हैं, यह सबक गलतियां करके और उन्हें सुधार के ही सीखे जाते हैं, बुद्धी इसी तरीके से आती है, मैं थोड़ा बहतर महसूस करने लगा, अब मैं सबक सीखने के लिए तैयार था, अमीर डैडी बोले, ज़्यादा तर लोग 95 प्रतिशत निवेश अपनी आँखों से करते हैं, और सिर्फ 5 प्रतिशत निवेश अपने दिमाग से करते हैं, अमीर डैडी ने आगे समझाया, कि लोग रियल स्टेट के कोई जगा देखते हैं, या किसी स्टॉक का नाम देखते हैं, और इसके बाद अकसर निड़ने ले लेते हैं, कि वे इस अधार पर निड़ने लेते हैं, कि उनकी आँखें क्या देखती हैं, या कि ये चर्चा सुखत तो नहीं थी, परन्तु मैंने इससे बहुत कुछ सीखा, तीन दिन बाद मैं एक बार फिर अपने अमीर डैडी से मिलने गया, कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था, और एजेंट का उसका पूरा कमिशन मिल गया था, क्योंकि उसने इसके लिए कड़ी मेहनत की थी, हालांकि कीमत पहले जितने ही थी, परन्तु निवेश की सर्टें पहले से बहुत अलग थी, ब्याज दर, भुकतान की शर्टों और किस्तों में बदलाओ, कराने के बाद आम मुझे विश्वास हो गया था, कि इसमें मुझे कोई नुकसा नहीं होगा, बल्कि इसके दॉलर मुझे हर महीने 80 डॉलर नकट लाब देगा, इस लाब के कुड़ना करते हुए, मैंने समय मरम्मत के खड़्च और मकान के कुछ समय तक, खाली रहने के बारे में अच्छी तरह विचार कर लिया था, अगर बजार की स्थिति बिगड़ जाए, तो मैं अपने किराये में थोड़ी कमी करने के बावजूद पैसे कमा सकता था, और अगर बजार की स्थिति बहतर हो जाए, तो मैं किराया बढ़ा सकता था अमीर ड़ाडी ने कहा मैंने जो अनुमान लगाया था उसके हिसाब से तुमें हर महीने कम से कम 1.500 डालर का नुकसान होता शायद इससे भी ज़्यादा अगर तुम हर महीने 1.500 डालर गमाते तो अपनी तनक्वा और खर्च के अधार पर तुम ऐसे कितने सौदे कर सकते थे? मैंने जवाब दिया, एक सौदे में ही मेरी हल खराब हो जाती, मेरे लिए हर मही में अतरिक तेर्ट सो डॉलर निकालना अकसर संभव नहीं होता, अगर मैंने पहला वाला अनुबंद किया होता, तो मैं हर महीने मुझे आर्थिक परिशानी से जूजना पड़ता, टेक्स में छूट मिलने के बाद भी इस निवेश की किष्ट के भुकतान के लिए, शायद मुझे कोई दूसरी नौकरी भी करनी पड़ती, अमीर डाइडी ने पूछा, और अब तुम्हे क्या लगता है, तुम 80 डॉलर का कैश लो देने वाले ऐसे कितने सौधे कर सकते हो, मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जितने चाहे उतने कर सकता हूँ, अमीर डाइडी ने सहमती से से रहलाया, अब वहाँ जाओ और ऐसे ढेर सारे सौधे कर लो, कुछ साल बाद हावाई में रियल स्टेट की कीमते आस्मान चूने लगी, परन्तु जहां मेरी सिर्फ एक जायदाद की कीमत दुगनी होती, वहीं अब मेरी सायद जायदादों की कीमत दुगनी हो गई, वह थोड़ी सी विद्य बुद्धी की शक्ती है, आप यह नहीं कर सकते, मेरे पहले रियल स्टेट निवेश पर एक महत्कूं टिपपणी से, जब मैं अपने रियल स्टेट एजेंट के पास अपना नया प्रस्ताव लेकर गया, तो उसने मुझे पहला वाक्य यह कहा था, आप यह नहीं कर सकते, इलेक्ट्रोनिक है, इसलिए जब लोग अपनी आँखों से धनकी खोज करते हैं, तो वे कुछ नहीं देख पाते हैं, ज़्यादा तर लोग एक तनक्वा से दूसरे तनक्वा तक जैसे गुजर जाते हैं, हाला कि इस दुनिया में 1.4 ट्रिलियन डॉलर हर दिन इस व्यक्ति की तलाश में घूम रहे हैं, जो उन्हें कमाना चाता है, यह डॉलर ऐसे व्यक्तियों को खोज रहे हैं, जो जानता हो कि धन को कैसे संभाला जाता है, इसे पोशड कैसे दिया जाता है, इसे बढ़ाया कैसे जाता है, अगर आप धन को संभालना जानते हैं, तो धन ना सिर्फ आपके पास आएगा, बलकि उचलता हुआ आएगा, लोग आपसे उनका धन लेने के लिए मिन्मते करेंगे परन्तु अगर आपको ये नहीं मालूम कि धन को कैसे संभाला जाता है तो धन आपसे दूर रहेगा आपको याद है मेरे अमेर डैडी ने वित्य बुद्धी को किस प्रकार प्रदिभाशित किया था वित्य बुद्धी का संभन इस बातों से उतना नहीं है कि आप कितना धन कमाते हैं जितना इस बात से है कि आप कितना धन बनाये रखते हैं आप अपने धन से कितनी कड़ी महनत करवाते हैं और आप इसे कितनी पेडियों तक अपने पास रख पाते हैं अंधों को अंधे रहा दिखा रही है अमीर डैडी बोले निवेश करते समय औसत व्यक्ति आखों से 95 प्रतिशत और दिमाग का सिर्फ 5 प्रतिशत इस्तमाल कर रहा है अगर आप कॉडरेंट के B को समझने की योग्यता में शुरू करते हैं अगर आप शब्दों या अंकों को नहीं समझ पाते तो यह विदेशी भाशा में समझने जितना ही मुश्किल काम होगा और कई मामलों में हर कॉडरेंट विदेशी भाशों का प्रतिनिदित करता है कैश फ्लो कॉडरेंट को ध्यान से देखें हर कॉडरेंट अलग देश की तरह है वे समान शब्दों का प्रयोग नहीं करते और अगर आप शब्दों को नहीं समझते हैं तो आप अंकों को भी नहीं समझ पाएंगे उधारन के तोर पर अगर कोई डॉक्टर खेता है आपका सिस्टोलिक 120 और डाइस्टोलिक 80 है तो यह अच्छा या बुरा क्या आपने अपनी सेहत के बारे में बस इतना ही जानने की जरूरत है जाहिर है नहीं परन्तों फिर भी यह शुरुवात तो है यह इस तरह की बात पूछना है मेरे स्टोक का पी-ई 12 है और मेरे अपार्टमेंट हाउस का कैप रेट 12 है क्या मुझे अपनी दौलत के बारे में बस इतना ही जानने की शुरूरत है जरूरत है एक बार फिर जबाब है नहीं परन्तों फिर भी यह एक छोटा सा हिस्सा है तो विमान उड़ाना अनन्दायक और रुमान्चक होता है परन्तों अगर आपने कभी फ्लाइट स्कूल में प्रेजिस्चन नहीं लिया तो मैं आपको यही सला दूँगा कि आप विमान उड़ाने के काम दूसरे हाथों को सौब दे बुरी सला जोखिम भरी है अमीर डैडी का द्रिन विश्वास था कि सला ना होने से किसी भी तरह की वित्य सला बहतर है वे खुले दिमाग की इंसान थे वे सिष्ट थे और बहुत से लोगों के बारे में बाते सुनते थे परंतु अंतधा वे अपने निर्णे लेने के लिए अपना ही वित्य बुद्धी का प्रयोग करने में विश्वास करते थे अगर आप कुछ नहीं जानते हैं तो सला ना मिलने से कोई भी सला बहतर है परंतु अगर आपको बुरी और अच्छी सला के बीच का अंतर नहीं मालूम हो तो यह खतरनाक है अमेड डैडी का दिर्णे विश्वास था कि अधिकांश लोग वित्य रूप से इसलिए संगर्ष करते हैं क्योंकि वो उस वित्य जानकारी के अधार पर काम करते हैं जो पिता से पुत्र को संखेप होती है और अधिकांश लोग वित्य रूप से स्ट्रिडिक परिवार में पैदा नहीं होते वे अकसर कहते हैं बुरी वित्य सला जोखिम भरी है और अधिकांश पुरी सला घर पर दी जाती है ऐसा शब्दों का नहीं बलकि कार्यों के कारण होता है बच्चे शब्दों के बज़ाए उधारणों से ज़्यादा सीखते है आपके सलाकार आप जितने ही स्मार्ट हैं अमेरी डैडी कहते थे आपके सलाकार आप जितने ही स्मार्ट हो सकते हैं अगर आप स्मार्ट नहीं हैं तो वे आपको सिर्फ सुरक्षित वित्य रणनीतियां सुझाने के लिए कानून बाध्य हैं अगर आप अप्रिशिक्रेत निवेशक हैं तो वे आपके सामने सिर्फ कम जोखिम और कम आमदनी वाले निवेशका प्रस्ताओ रख सकते हैं वे अकसर आप रिख्षित निवेशकों को डाइवर्जिफिकेशन का सुझाओ देते हैं बहुत कम सल्हकार यह है विकल्प चुनेंगे कि आपको प्रतिशत करने के लिए आपको समय निकालें इसका कारण यह है कि उनका समय भी बहु मूल्य है परन्तु अगर आप वित्य रूप से सिक्षित हैं और अपने धन को उचित प्रजिंधन करने के लिए जिम्मेदारी ले ले लेते हैं तो सुयोग्य सल्हकार आपको ऐसे निवेशों और रणनीतियों की जानकारी दे सकता है जिने बहुत थोड़े लोग दे पाएंगे जूप नहीं बोल रहे हैं वे सिर्फ सच नहीं बता रहे हैं वास्तविक्ता यह है कि जब आपको बेंकर आपसे कहता है कि आपका मकान संपत्ती है तो वह आपसे झूप नहीं बोल रहा है वह सिर्फ आपको पूरी सच्चा ही नहीं बता रहा है हाला कि आपको मकान संपत्ती है परंतु वह आपको यह नहीं बता रहा है कि यह किसके संपत्ती है क्योंकि अगर आप financial statement पढ़ते हैं तो आप असानी से देख सकते हैं कि आपका मकान आपकी संपत्ती नहीं है, यह तो बैंक की संपत्ती है, तिछ डैड पूर डैड में हमें डैडी द्वारा बताई गे संपत्ती और दायत्तों की परिभाशा याद कीजिए, संपत्ती से मेरी जेब के अंदर धन आता है और दायत्तों से मेरी जेब से बाहर धन कौर्डरेंट के पाइं हिस्से के लोगों को यह यंतर जानने की दरसल कोई जरूत नहीं है उन में से ज़्यादा तर अपनी नौकरी में सुरक्षित महसूस करने में खुश हैं वे इस बात से खुश हैं कि उनके पास एक बड़ियां मकान हैं जिसके वे मालिक हैं जिस पर उन्हें गर्व है और जिसके बारे में वे सोचते हैं कि उस पर उनका नियंतर्ण है जब तक वे अपनी पूरी किस्तों का बुक्तान करते रहेंगे तब तक कोई भी उनसे उनके मकान नहीं चीन सकता अब बैलेंस हो जाता है अब इसका मतलब समझ में आता है यह B और I अकाउंटिंग है परन्तु इसे बेसिक अकाउंटिंग में इस तरह नहीं पढ़ाया जाता अकाउंटिंग में आप अपने मकान के मूले को समपत्ती के रूप में दिखाते हैं और मौट ग्रिस को दायत्तु के रूप में एक और महत्तों पिंदु पर ध्यान दे कि आपके मकान का मूले एक ऐसी राय है जो बजार के साथ बदलती रहती है जबकि आपकी मौट ग्रि और आई के लिए आपके मकान का मूले संपत्ति इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें कैश फ्लो नहीं मिलता है क्या होगा अगर मैं अपनी सारी माटग्रेस चुका दू कई लोग मुझसे पूछते हैं क्या होगा अगर मैं अपनी सारी माटग्रेस चुका दू क्या तब मेरा मकान संपत्ती बन जाएगा इस पर मेरा जवाब होता है अधिकांश मामलों में जवाब अभी नहीं है यह अभी एक दायत तो है मेरे इस जवाब के पीछे कई कारण है एक है रख रखाओ और अन्य समान्य खर्च जायदाद किसी कार की तरह होती है अगर आप इसके पूरे स्वामी हो तब भी आपको इसे चलाने के लिए धनके जुरत होती है और कई बार जब यह टूपना शुरू करती है तो हर चीट टूपने लगती है अधिकांश मामलों में लोग अपने घर या कार की मरमत का भुकतान अपने उन डॉलरों से करते हैं जो उन्हें टैक्स कटने के बाद मिले हैं बी और आई कॉर्डरंटों का कोई व्यक्ति जायदात का सिर्फ तभी संपत्ति माना जाता है जब उसे इससे कैश फ्लो या आमदनी का प्राप्त हो रही हो करज चुकाने के बाद भी मकान के दैटों वने रहने का प्रमु कारण यह है कि आप दरसल अब भी इसके सवामी नहीं है अगर आप इसके सवामी होते तो सरकार आप पर टैक्स क्यों लगाती अगर आपको यकीन नहीं आता है तो आप property tax देना बंद कर दें जल्द ही आपको यह पता चल जाएगा कि आपका मकान दरसल किसकी संपत्ती है यहाँ पर tax lien certificate का उद्याम है जिसके बारे में मैंने which dad poor dad में लिखा है tax lien certificate आपके धन पर कम से कम 16 प्रतिशत ब्याज पाने का बहतरीन तरीका है अगर मकान मालिक अपने property tax का भुकता नहीं करते हैं तो सरकार उन्हें द्वारा ना चुकाए गए tax पर ब्याज लगाती है derivative का असान परिभाशा यह है कि कोई ऐसी चीज जो किसी दूसरी चीज से उत्पन होती है orange juice derivative का एक उधारण है orange juice औरेंज यानि नारंगी का derivative है मैं सोचता था कि real state का अर्थ real यानि वास्तविक है अर्थार्थ एक मूर्थ चीज मेरे अमी डड़ी ने मुझे समझाया कि उसका उध्यम दर्थल स्पैनिश रियल से हुआ है जिसका अर्थ है royal यानि शाही अल कैमिनो रियल का अर्थ है शाही सणक रियल स्टेट का अर्थ है शाही जायदाद जब पंदरा सो के आसपास क्रिशी युग समाप्त हुआ और अध्यागिक युग के शुरुआत हुई तो शक्ती भूमी और क्रिशी पर आधारित नहीं रह पाई समराटों ने महसूस किया कि उन्हें बदलना होगा क्योंकि भूमी सुधार कानिनो वज़ हसे किसान भूमी के मालिक बन गए थे तब समराटों के डेरिवेटिव की रचना की जैसे भूमी के स्वामित्यू अपर टैक्स और मौट ग्रेज जिने चुका कर आप चंता भूमी के स्वामी बन सकती थी टैक्स और लोन डेरिवेटिव क्योंकि वे भूमी से उत्पन होते हैं आपका बैंकर लोन का डेरिवेटिव नहीं कहेगा वे कहेगा यह भूमी द्वारा सुरक्षित है अलग-अलग शब्द एक ही अर्थ तो जब समराटों ने समझ लिया कि धन अब भूमी से नहीं बलकि लोन से लिया जाता है तो कर्ज यानि 80,000 डॉलर को घटा दे आपने जो कुल ब्याज चुकाया है वे है 1,31,000 डॉलर एक बात और इस 2,21,000 डॉलर में प्रॉपर्टी टेक्स और लोन की बीमा भी शामिल नहीं है अजीब बात यह है कि 1,31,000 डॉलर ब्याज का आकड़ा 80,000 डॉलर पर 8 प्रतिशत के दर से थोड़ा नजर आता है एक तरह से यह 30 फर्षों में 160 प्रतिशत से भी अधिक ब्याद लग जाता है जैसा मैंने कहा वे आपसे जूट नहीं बोल रहे हैं वे तो सिर्फ आपको पूरी सच्चाई नहीं बता रही है पर अगर आप अंको को नहीं पढ़ सकते तो आप दरसल कभी नहीं जान पाएंगे कि वैसे अगर आप अपने मकान से खुश हैं तो आपको इसकी परवा भी नहीं होगी परंतु जाहिर है बैंकिंग उद्द्योग जानता है कि कुछ सालों में आपके मन में एक नए मकान एक बड़े घर एक छोटे घर और एक वकेशन हाउस में अपनी मौट ग्रेस को दुबारा फाइनेंस करवाने की इच्छा जागरित होगी वे ये बात जानते हैं कि इस अनुमान के लिए अधार पर ही आपकी योजनाय बनाई जाती है उद्द्योग का उद्द्योग बैंकिंग उद्द्योग में किसी मौट ग्रेस की जीवन आशा आस्तन साथ वर्ष मानी जाती है यानि बैंक को यह आशा होती है कि उसद व्यक्ति हर साथ साल में एक नया मकान खरीदेगा या रिफाइनेंस करवाएगा और ऐसा दर्शकोक से लखुता हा रहा है कि उन्हें आशा की किरन दिख कई है और वे दोड़कर अपनी फाइनेंस कंपनी के पास जाते हैं अपने गर को दोबारा फाइनेंस करवाते हैं अपने क्रेडिट कार्डों का करज चुकाते हैं और खुद को समझदार मानने लगते हैं कुछ सब्ता बाद वे फिर से खरीदारी में जुड़ जाते हैं वे एक नई पोशाक खरीदते हैं एक नया लॉन मौर खरीदते हैं या महसूस करते हैं कि उनके बच्चे की नई साइकल चाहिए तो वे उन्हें छुटिया मनाने ले जाते हैं क्योंकि वे ठक गए हैं अब उनके पास एक साफ सुत्रा क्रेडिट कार्ड भी है या उन्हें अपनी अचानक से डाक में एक नया क्रेडिट कार्ड मिल जाता है क्योंकि उन्होंने अपने पुराने क्रेडिट कार्ड का उपियोग धंक से किया है उनकी क्रेडिट कार्ड की साख बहुत अच्छी है वह इसे आमतौर की भाशा में क्रेडिट स्कोर भी कह सकते हैं वे अपने बुलो का भुपतान इसी से करते हैं उनका छोटा सा दिल बिल्लियां उचलने लगती है और वे खुद से कहते हैं चलो भी मुझे यह सब मिलना चाहिए मैं हर महीने थोड़ी सी रकम देकर यह सब चुका सकता हूँ भावनाय तर्क परहावी हो जाती है और साव सुत्रा नया क्रेडिट कार्ड बाहर आ जाता है जैसा मैंने कहा जब बैंकर कहते हैं कि आपका मकान संपत्ती है तो वे जूट नहीं बोल रहे हैं जब सरकार कर्ज में डोबने के लिए आपको टैक्स में छूट देती है तो यह ऐसा इसलिए नहीं करती क्योंकि यह आपको वित्य भविष्य के लिए चिंतित है सरकार तो अपने वित्य भविष्य के लिए चिंतित है इसलिए जब आपका बैंकर accountant, वकील या school teacher आपको बताता है कि आपका मकान सपनती है तो वह सिर्फ यह कहना भूल जाता है कि यह किसकी संपत्ती है और बचत क्या यह संपत्ती है आपकी बचत दरसल आपकी संपत्ती है यह एक अच्छी खबर है परन्तु एक बार फिर financial statement को पढ़ने के बाद ही आप पूरी तस्वीर को देख सकते है हाला कि यह सच है कि आपकी बचत संपत्ती है परन्तु जब आप शहर के उस पार bank balance की sheet देखते है तो आपकी बचत वहाँ दाइत्तु के रूप में नजार आती है आपकी बचत और checkbook का balance आपकी संपत्ती के column में इस प्रकार दिखता है आपकी balance sheet परन्तु आपके bank की balance sheet में आपकी बचत और आपकी checkbook का balance इस प्रकार दिखता है आपकी बचत बैंकों के लिए दाइत्तो है फिर वे सरकार से ऐसा कानून बनाने के लिए क्यों कहेंगे जो आपको बैंक में धन जमा करने के लिए प्रोचसाहित करे वे धन जो उनके लिए एक दायत तो होगा उन्हें आपकी बचत के जुरत नहीं है इसके इलावा बैंकों में दरसल आपकी बचत की जुरत भी नहीं है उन्हें अधिक डिपॉजिट की जुरत नहीं है क्योंकि वे धन को कम से कम 10 कुना बढ़ा सकते हैं अगर आप बैंक में 1 डॉलर का नोट जमा करते हैं तो कानून बैंक 10 डॉलर उधार दे सकता है पर केंद्रिय बैंक द्वारा निर्धारित रिजर्व लिमिट के अधार पर शायद 20 डॉलर तक भी इसका मतलब यह है कि आपका 1 डॉलर का नोट अचानक 10 डॉलर क्या इससे अधिक हो जाता है यह जादू है जब मेरे अमीर डैडी ने मुझे यह दिखाया तो मुझे यह विचार बहुत पसंद आया कि उस समय मैं जान गया था कि मैं स्कूल जाकर बैंकर बनने के बज़ाए बैंक का मालिक बनना चाहता हूँ इसके इलावा बैंक आपको उस एक डॉलर पर सिर्फ पांच प्रतिशत ब्यास देता है ग्राहक के रूप में आप सुरक्षित अनुभाव करते हैं क्योंकि बैंक आपको धन पर कुछ ब्यास तो दे रहा है बैंक इसे अच्छे ग्राहक सम्मंद के रूप में दिखाता है क्योंकि अगर आप अपने उनकी बैंक में बचत खाता खोल रखा है तो आपको जब उधार की जुरत होगी तो आप उन्हीं के पास आएंगे वे चाहते हैं कि आप उनसे उधाल लें क्योंकि वे तब उधार दिये घन पर क्योंकि तब उधार दिये गए धन पर आपसे 9 प्रतिशत या इससे ज़्यादा ब्याद ले सकते हैं जहां आप अपने 1 डॉलर पर 5 प्रतिशत ब्याद कमाते हैं वही बैंक उस डॉलर से 10 या 19 प्रतिशत ब्याद आपको वसूलता है हाल ही में मुझे एक नया क्रेडिट कार्ड मिला जिसमें 8.9 प्रतिशत ब्याच का विग्यापन दिया गया था परन्तु अगर आप बारिक शक्षरों में लिखी कानूनी शब्दा वाली को समझते हों तो ये दरसल 23 प्रतिशत था कहने की जुरत नहीं है कि मैंने उस क्रेडिट कार्ड के दो टुकडे करके उसे वापिस भिजवा दिया उन्हें आपकी बचट वैसे भी मिल जाती है बचट के लिए टेक्स छूटना मिलने का एक और बहुत स्पष्ट कारण है अगर आप अंको को पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं कि कैश फ्लो इस तरह हो रहा है तो आप देखेंगे कि उन्हें आपकी बचट वैसे भी मिल जाएगी अपनी संपत्ति वाले कॉलम में आप जो धन बचा सकते हैं वे आपके दैत्त वाले कॉलम में लोन पर ब्याज के रूप में जा रहा है और उनके संपत्ति वाले कॉलम को बढ़ा रहा है यह कैश फ्लो पैटर्न इस तरह दिखता है आपका फाइनेंशिल स्टेटमेंट इसलिए बैंक नहीं चाहते कि सरकार आपको बचट के लिए टेक्स में छोट दे तो वैसे भी आपकी बचट ले लेंगे कर्ज पर ब्याज के भुक्तान के रूप में राजनेता इस व्यवस्था के साथ छेड़चार नहीं करते हैं क्योंकि बैंकें, बीमा कंपनियां, दिर्माड उद्द्योग और प्रोक्रेज हाउसिस राजनीतिक चुनाओ, अभी अनो, और बहुत सा धन देते हैं और राजनेता इस खेल का अच्छी तरीके से निभाते हैं खेल का नाम 1974 में मेरे अमेरी डैड़ी इसलिए परेशान हो गए थे क्योंकि यह खेल मेरे खिलाफ खेला गया था और मैं यह बात नहीं जानता था मैंने जब रियल स्टेट खरीदने में निवेश किया था तब मैं हारने वाली स्थिती में था परंतु मुझे यह यकीन दिलाया गया था कि मैं जीतने वाली स्थिती में हूँ अमेरी डैड़ी ने कहा मुझे खुशी है कि तुम खेल के मैदान में दाखिल हुए परिंतू क्योंकि किसी ने भी तुम्हें यह कुछ नहीं बताया कि खेल के नियम क्या है इसलिए तुम हारने वाली टीम में शामिल होगाई अमेर डैडी ने फिर इस खेल की मूलभूत बाते सपश्ट की इस व्यक्ति के जो इस खेल में बिलकुल अनाडी है आप जितने ज़्यादा लोगों को कर्ददार है आप उतने ही ज़्यादा गरीब है अमेर डैडी हमेशा कहा करते थे आप जितने ज़्यादा लोगों के कर्ददार है आप उतने ही ज़्यादा गरीब है और जितने ज़्यादा लोग आपके कड़दार हैं, आप उतने ही ज़्यादा अमीर हैं, यही इस खेल का सार है जैसा मैंने कहा, मैंने अपना दिमाग खुला रखने के लिए संगर्श किया इसलिए मैं खामोश रहा और उन्हें समझाने दिया वे ऐसा दुर्भावना से नहीं कह रहे थे, वे तो सिर्फ उस खेल को समझा रहे थे, जिसे वे अच्छी तरह से समझते थे हम सब किसी ना किसी के करज़दार होते हैं, समस्याइं तब उत्पन होती हैं, जब करज संतुलन से बाहर चला जाता है दुर्भाग्य से इस दुनिया के गरीब लोगों को इस खेल में इधर उधर दोड़ाये जाता है और वे अक्सर करज में पूरी तरह डूप जाते हैं, यही गरीब देशों के बारे में भी सही है दुनिया गरीबों, कमजोरों, वित्य रूप से अज्यानियों को निचोड लेती है अगर आप पर बहुत ज़्यादा करज है, तो दुनिया आपका सब कुछ ले लेती है आपका समय, आपका काम, आपका मकान और आपका जीवन एक बोड़ी महिला, ब्रेड खरीदने के लिए जर्मनी की मुद्रा, यानि मौक्स से मरे हुए, मौक्स से भरे हुए, ठेले के धकाकर चला रही थी जब उसने पीट हुमाई, तो किसी ने ठेला चुरा लिया, और मुल्य रहित धन के धेर को सड़क पर छोड़ दिया इसलिए अधिकांच धन, आज अदेशित धन है, यानि ऐसा धन, जो कि किसी मूर्थ चीज़े, जैसे सोने या चांज़ी में नहीं बतला जा सकता धन तभी काम का है, जब लोगों को सरकार में विश्वास है, जो इसके भुगतान को अज़श्वाशन देती है फियट की अन्य परिभाशा है, शंक्त संपन आदेश, जो पूँश सत्तावन व्यक्तियों या सम्हू द्वारा दिया जाता है आज के अधिकांश वेश्विशिक, अर्थविवस्था, कर्ज और विश्वास पर आधारित है जब तक हम सब एक तूसरे का हाँ थाम रुके रहेंगे और कोई भी मानविय श्रिंखला को नहीं तोड़ेंगे तब तक सब कुछ ठीक रहेगा और मैं ठीक शब्द का असुरक्षित, यूरोटिक और भावुक अनुभो करने में संचित रूप मानता हूँ आपका कर्दार कौन है? 1974 में जब मैं यह सीख रहा था कि 56,000 डॉलर के कॉंडो या मकान कैसे खरीदे जाए तो मेरे अमेर डैड़ी ने मुझे यह महत्कूर सबक सिखाया कि सौदे के अनुबंद की शब्दावली कैसी हो? इस पर मैंने कहा, परंतु कई लोगों के लिए धन कोई खेल नहीं है अमेर डैड़ी बोले, यह सही है, अधिकांश लोगों के लिए यह जिन्दा रहने का जरिया है अधिकांश लोगों के लिए धन एक ऐसा खेल है, इसे खेलने के लिए उन्हें मजबूर किया जाता है दुर्भाग्य से हम जितने सब्भे होते हैं, धन हमारे जीवन का उतना ही अनिवारे हिस्सा बनता जाता है अमेर डैड़ी ने केश लो कॉडरेंट खीचा, इसे कैसे टैनिस कोट या फुटबॉल के मैदान की तरह देखो धन के खेल के खेलते समय, तुम किस टीम में रहना चाते हो, E, S, B या I तुम मैदान की किस हिस्से के बारे में जानना चाते हो, दाए हिस्से के बारे में या बाए हिस्से के बारे में मैंने कॉडरेंट के दाए हिस्से की तरफ इशारा किया अगर आप कर्ज और जोखिम लेते हैं तो आपका लाब होना चाहिए अमीर डैडी ने कहा इसलिए जब कोई आपसे कहता है कि 30 साल तक हर महीने 1500 डॉलर का नुक्सान उठाना एक अच्छा सौदा है क्योंकि सरकार आपको इस नुक्सान पर टैक्स में छूट देगी और उसे उमीद है कि रियल स्टेट की कीमत बढ़ जाएगी तो आप उस सेल्स एजन्ट पर भरोसा नहीं करते हैं और खेल के मैदान में नहीं उतरते हैं आप इस मानसिक्ता को खेल नहीं खेल सकते हाला कि ये विचार सही साबित हो सकता है परन्तु कॉर्डरंट के दाई हिस्से में खेल इस तरीके से नहीं खेला जाता कोई आप से यह कह रहा है कि आप कर्ज में उतरें हर तरह का जोखिम ले और इसके लिए नुकसान भी उठाएं पाई हिस्से के लोग सोचते हैं कि यह एक अच्छा विचार है परन्तु दाई हिस्से के लोग ऐसा नहीं सोचते हैं मैं थोड़ा हिल गया था हमेरी डैडी ने कहा इस पर मेरे नजरिये से देखो तुम आसमान में बने इस कॉंडो के 56,000 डॉलर में खरीदना चाते हो तुम कर्ज लेने के लिए हस्ताक्षर कर रहे हो और जोखिम ले रहे हो किरायदार को वहां रहने के लिए जितना किराया देना चाहिए व्या उससे कम किराया देता है इस तरह से देखा जाए तो तुम उस व्यक्ति को वहां रहने के लिए सबसेड़ी दे रहे हो क्या तुम्हें इसमें समझतारी लिखती है मैंने सिरह लाकर कहा नहीं अमेर डैडी बोले खेल को खेलने का यह मेरा तरीका है आगे से अगर तुम कर्ज और जोखिम लेते हो तो तुम्हें लाब होना चाहिए समझ गए मैंने अपना सर सहमती से हिलाया अमेर डैडी ने कहा धन कमाना कोमन सेंस या समान्य ग्यान है या रॉकेट विज्ञान जितना मुश्किल नहीं है परन्तु दुर्भाग्य से जब थन कमाने की बात आती है तो समान्य ग्यान समान्य नहीं होता बैंकर आपसे कहता है कि आप कर्ज लें वे आपसे कहता है कि सरकार आपको उस चीज के लिए टैक्स में छूट देगी जो दरसल मूलबूत आर्थिक समझदारी भी नहीं है फिर एक रियल स्टेट सेल्समें आपसे सौदे पर हस्ताक्षर करवाने के लिए कहता है क्योंकि वे एक ऐसा किरायदार खोट सकता है जो आपकी किस्त में भी बुक्तान देगा सिर्फ इसलिए क्योंकि उसकी राय में कीमते बढ़ेंगी इससे तुम्हें समझदारी लग सकती है पर अंतु तुम्हारा और मेरा समान्य ग्यान अलग-अलग है मैं खड़ा-खड़ा वहीं देखता रहा मैंने उनकी हर बात सुनी और मुझे मानना पड़ा कि सौदा अच्छे लगने के कारण मैं इतना रुमान्चित हो गया था कि मेरी बुधी घांस चिरने चली गई थी मैं सौदे का विशलेशन नहीं कर पाया था क्योंकि सौदा बड़ा कर्ज था इसलिए ये सुनक्षित कर लेना चाहिए कोई दूसरा इसे ना चुकाए वे धन और खर्ज का खेल को ऐसे तरह खेलते थे जो आपके साथ मेरे साथ हर एक के साथ खेला जा रहा था यह हर बिजनस और देश में खेला जा रहा था वे इसे सिर्फ खेल की तरह देखते थे समस्या यह है कि अधिकांश लोगों के लिए धन कोई खेल नहीं है, कई लोगों के लिए धन जिन्दा रहने का साधन है, अक्सर जिन्दगी है और क्योंकि किसी ने उन्हें इस खेल के बारे में नहीं समझाया, इसलिए वे अब भी उन बैंकर्स पर विश्वास करते हैं, जो कहते हैं वका वाएं हिस्से में सफल होना चाते हो, तो तुम्हें तथ्य और राय की बीच में फर्क को जानना होगा, तुम अंधों की तरह वित्य सलह स्विकार नहीं कर सकते, जिस तरह से वाएं हिस्से के लोग करते हैं, तुम्हें अंक जानना चाहिए, तथ्य जानना चाहिए, और अ पूम्य तथ्य बना देते हैं। तुम्हारा वित्य वचाओ। किसी दोस्त यो सल्हकार के शब्दों क्या राय पर नहीं हैं। मैंने पूछा। मैं नहीं समझा। इससे क्या फर्रक पड़ता है कि कोई चीज तथ्या या राय है। क्या आप एक ऐसी चीज़ को दूसरी चीज़ से भैतर है नहीं अमीर डैडी ने जवाब दिया सिर्फ यह जान लो कि कौन सी चीज़ कब तथ्य होती है और कब रहे क्योंकि मुझे कुछ भी समझ नहीं आया था इसलिए मैं चहरे पर दूइधा के भाव लेकर खड़ा था अमीर डैडी ने कहा तुम्हारे परिवार के मकान का मूल्य क्या है वे मेरी दूइधा को दूर करने के लिए उधारन दे रहे थे मैंने ततकाल जवाब दिया मैं जानता हूँ मेरे माता पिता इसे बेचने के बारे में सोच रहे है इसलिए हमने एक रियल स्टेट एजेंट को बिलवा कर इसकी कीमत तै करवाई इसके हिसाब से इस मकान का मूल्य 36,000 डॉलर है इसका मतलब यह है कि इसकी वास्तवी कीमत में 16,000 डॉलर की वृद्धी हुई है क्योंकि डैडी ने इसे 5 साल पहले सिर्फ 20,000 डॉलर में खरीदा था तो कीमत तै करना और इसकी वास्तवी कीमत तथ्य है या राए अमेरी डैडी ने पूछा मैंने इस बारे में कुछ देर सोचा और वह समझ गए जो वे समझाने की कोशिश कर रहे थे दोनों ही राए हैं अमेरी डैडी ने धीमे से कहा मेरी परिमाशा के हिसाब से स्वन्ड सिर्फ तभी संपत्ती है जब आप इसे जितनी कीमत में खरीदे उससे ज़्यादा कीमत में बेचे दूसरे शब्दों में अगर आप इसे 100 डॉलर में खरीदे हैं और 200 में बेचते हैं तो यह एक संपत्ती है पयान्तु अगर आपने एक औन स्वन्ड 200 डॉलर में खरीदा और 100 डॉलर में बेच दिया तो इस सौदे में स्वन्ड एक दायत तो है सौदे के वास्तविक वित्तिया आकड़े अन्तथा आपको तख्या बताते हैं वास्तविक्ता में सिर्फ आप ही संपत्ती या दायत तो है क्योंकि अन्तथा सिर्फ आप ही स्वन्ड को संपत्ती बना सकते हैं और सिर्फ आप ही इसे दायत तो बना सकते हैं, इसलिए वित्य शिक्षा इतनी महत्पूर है, मैंने बहुत से लोगों को और सिर्फ आप ही को इस दायत को को बनाते हुए देखा है। परंतु बाद में मैं उन्होंने उसे एक वित्य दुस्वत्ना में बदल दिया, कई लोग अपने व्यक्तिकर जीवन में भी यही करते हैं, वे मेहनत से कमाये धन को लेते हैं और उससे जीवन भर के दायत तो उत्पन कर लेते हैं, मैं और भी जादा दुविधा में पढ़ ग रहे थे, बहुत से लोग सिर्फ किसलिए फस गए, क्योंकि वे तथ्या नहीं जानते थे, मैं हर दिन डरावनी कहानिया सुनता था, कि लोगों ने राय के तथ्या मानने के कारण अपना सारा धन गवा दियां, किसी वित्य निर्ने को लेते समय, राय कुछ इस प्रकार की हो पाएंगे, वे अपनी पहन से ज़्यादा स्मार्ट है, बॉन्ड स्टॉक से ज़्यादा सुरक्षित है, जो लोग गलतियां करते हैं, उमूर्ख होते हैं, वे इतनी कम कीमत पर कभी नहीं बेचेगा, वे मेरे साथ डेटिंग पर कभी बाहर नहीं जाएगी, निवेश करना जोखिम भरा है, मैं कभी अमीर नहीं होपाउगा, मैं कॉले नहीं जा पाया, इसलिए मैं जीवन के दोड कभी आगी नहीं निकाल पाउँगा, आपको अपने निवेश, हाई सिरवाई, कर लेना चाहिए, अमीर डैडी की सुची आगे बढ़ती चली गई, जब तक कि उन् सुनते सुनते ठक गया ठीक है मैंने आखिरकार कहा मैंने परियाप सुन लिया है कि आप क्या कहना चाते हैं अमेरी डैडी मुस्कुराए मैं सोच रहा था कि तुम मुझे बीच में नहीं रोकोगे ठीक है मैंने आखिरकार कहा मैंने परियाप सुन लिया है आप क्या कहना चात करते हैं हमेरी डैड़ी मुस्कुराएं मैं सोच रहा था कि तुम मुझे बीच में कभी नहीं रोकोगे द्यू डिलियनेस या उचित जाच पड़ताल का अर्थ सिर्फ यह पता लगाना है कि राय क्या है और तथ्य क्या है जब धनकी बात आती है तो अधिकांश लोग या तो गलतियां करने से इतने ही डड़ते हैं कि वे सर्फ डियू डिलियन्स ही करते हैं और इसके अलामा कुछ नहीं करते बहुत अधिक डियू डिलियन्स या विशलेशन्ड का लगवा भी कहा जाता है सबक यह है कि आपको यह पता होना चाहिए कि तथ्या और राय के बीच में कैसे किया जाता है और इसके बाद निर्ण्य कैसे लिया जाता है जैसा मैंने कहा अधिकांश लोग आज वित्या-कष्ट में इसलिए हैं क्योंकि उन्होंने बहुत अधिक शॉटकट अपनाए हैं और वे अपने जीवन का निर्ण्य तथ्यों के बज़ाए राय के अधार पर ले रही हैं, खास तोर पर E या S की राय के अधार पर. अगर आप B या I बनना चाहते हैं, तो आपको बस इस फर्क को बहुत ज़्यादा जागरूख होना होगा. मैं उस दिन अमिर डैडी के सबक के महत्तु को पूरी तरह नहीं समझ पाया, परन्तु आगे चलकर बहुत कम सबक जिस्ते ज़्यादा लापकारी साबित हो, खास कर जब अपने धन को सम्हालने की बात आती है, तक तथ्या और राय के बीच का फर्क जानना बहुत महत्पूर् किसी दूसरे की बैलेंस शीट, अगर आप खेल को समझने लगे हैं, तो आपको यह एह एसास हो गया होगा, कि सूची में दी गई दायती, किसी दूसरे की बैलेंस शीट इस तरह दिखेंगे तनक्वा से भी कम दूर है, सिर्फ इसलिए, क्योंकि वह बहतर जीवन जीना चाता है, और खेल में हार जाता है, आम लोगों के खिलाब बहुत सी चीजे होती हैं, वे अब भी सोचते हैं, कि उनका मकान, कार, गॉल्फ, कलब्स, कपड़े, विकेशन होम और विलासिता के अ पड़ता है, क्योंकि वे वित्य अंक नहीं पड़ सकते, वे तथ्या और राइग में फर्क नहीं कर सकते, अधिकांश लोग स्कूल जाते हैं, और खिलाडी बनना सीख लेते हैं, परंतु किसी ने भी उन्हें खेल के नियम स्कष्टिता से नहीं समझाए हैं, किसी ने भी हर एक के कर्जदार बन जाते हैं, धन एक विचार है, मुझे आशा है कि अब आप कैशलो कोडरेंट की मूल भुद बातों को समझ चुके हैं, और यह जानते हैं कि धन दरसल एक विचार है, जो आखों के वज़ाए मस्तिश्क से ज़्यादा स्पष्ट दिखता है, धन के ख पूर यह है कि कैशलो कोडरेंट के दाएं हिस्से में पहुँचने के लिए आपको क्या बनना चाहिए, इस पुस्तक का दूसरा खंड अपने भीतर के सर्वस्रेश ट्रूप को बाहा निकालना है, धन्यवाद, अगर आपको यह आडियो बुक पसंद आई है, तो आप हमें लाइक या डिसलाइक करके बता सकते हैं, धन्यवाद.